हेलो एवरीवन, history की मोस्ट इम्पोर्टेंट सीरीज़ में आपका स्वागत है। ये हमारी history की मोस्ट इंपॉर्टेंट सीरीज़ चल रही है। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। चलिए अभी हम स्टार्ट करते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट सीरीज़ को। नेक्स्ट क्वेश्चन के ओर बढ़ते हुए ये देखिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और अपने सभी फ्रेंड्स के पास video को शेयर ज़रूर करते रहें। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन क्या कह रहा है हमें, दादा भाई नौरोजी ने कांग्रेस के किस अधिवेशन में सर्वप्रथम स्वराज की मांग प्रस्तुत की? तो ये कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में। दादा भाई नौरोजी ने कांग्रेस के किस अधिवेशन में सर्वप्रथम स्वराज की मांग की थी? तो ये कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में स्वराज की मांग की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, साम्यवादी अतिवादी नेता एम एन रॉय ने अपने को अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस से अलग कर 1940 में किस दल की स्थापना की थी? तो साम्यवादी जो अतिवादी नेता थे एम एन रॉय, याद रखना है, एम एन रॉय ने अपने को यानी कि अपने आप को उन्होंने अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस से अलग करके 1940 में किस दल की स्थापना की थी? इंडियन फेडरेशन ऑफ लेबर दल की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। आज़ाद हिंद फौज का गठन किसने किया था? जो आज़ाद हिंद फौज थी इसका गठन किसके द्वारा किया गया था? ये कैप्टन मोहन सिंह के द्वारा किया गया था। याद रखना है, आज़ाद हिंद फौज का गठन किसने किया था? कैप्टन मोहन सिंह के द्वारा किया गया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में बार बार पूछा गया है। गुंडा जनजाति का सबसे प्रसिद्ध क्रांतिकारी नेता कौन था? तो ये बिरसा। गुंडा जनजाति का सबसे प्रसिद्ध क्रांतिकारी नेता था बिरसा, ये याद रखना है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की के ऊपर। क्या कह रहा है नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, ये देखिए, अछूतोद्धार के लिए दलित वर्ग मिशन की स्थापना 1906 में किसने की थी? तो ये किसके द्वारा की गई थी? शिंदे के द्वारा की गई थी। अछूतोद्धार के लिए दलित वर्ग मिशन की स्थापना 1906 में शिंदे के द्वारा की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ करने के पश्चात महात्मा gandhi ji को नजरबंद करके कहाँ रखा गया था? तो ये आगा खां महल पुणे में रखा गया था। भारत छोड़ो आंदोलन जब शुरू किया गया था महात्मा gandhi ji के द्वारा, उसके पश्चात महात्मा gandhi ji को नज़रबंद कर दिया गया था। तो ये आगा खां जो महल था उसके अंदर महात्मा gandhi ji को नज़रबंद करके रख दिया गया था। तो ये पुणे में रखा गया था। आगे बढ़ते हैं। एक वर्ष में स्वराज का नारा गांधी ने कब दिया था? तो एक वर्ष में स्वराज भारतीयों को मिल जाएगा, तो ये नारा महात्मा gandhi ji ने कब दिया था? ये असहयोग आंदोलन के समय दिया था। असहयोग आंदोलन कब हुआ था ये आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। video को शेयर ज़रूर करते हैं अपने फ्रेंड्स के पास। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। प्रश्न, सैंड सैडलर आयोग ने किस विषय पर सिफारिश की थी? जो सैडलर आयोग था तो इस आयोग ने किस विषय पर सिफारिश की थी? तो शिक्षा पर इन्होंने सिफारिश की थी सैडलर आयोग ने। ये आपको याद रखना है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी पूछा जाता है कि शिक्षा पर सिफारिश किस आयोग ने की थी? तो ये सैडलर आयोग ने की थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। कांग्रेस को समाजवादी दिशा देने के लिए कांग्रेस के भीतर किस दल का गठन हुआ था? तो ये कांग्रेस समाजवादी पार्टी का गठन हुआ था। कांग्रेस को समाजवादी दिशा देने के लिए कांग्रेस के भीतर किस गठन का, कांग्रेस के भीतर किस दल का गठन हुआ था? तो ये कांग्रेस समाजवादी पार्टी का गठन हुआ था। आगे बढ़ते हैं। मुस्लिम लीग ने मुक्ति दिवस किस अवसर पर मनाया था? तो ये जब कांग्रेस मंत्रिमंडल ने उन्नीस सौ उनतालीस में इस्तीफा दिया था। मुस्लिम लीग ने मुक्ति दिवस किस अवसर पर मनाया था? ये जब कांग्रेस मंत्रिमंडल ने उन्नीस सौ उनतालीस में इस्तीफा दे दिया था। ये आपको याद रखना है। Next question, Cripps mission, Cripps Cripps प्रस्ताव को कांग्रेस और लीग में से किसने अस्वीकार करा था? तो ये दोनों ने किया था। क्रिप्स प्रस्ताव को कांग्रेस और लीग में से किसने अस्वीकार किया था? तो कांग्रेस ने भी किया था और लीग ने भी किया था। ये आपको याद रखना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा गया है और बार बार पूछा जा रहा है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और अपने सभी फ्रेंड्स के पास video को शेयर भी करते रहें। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में नाना साहब ने कहाँ पर विद्रोह का नेतृत्व किया था? तो ये कानपुर में किया था। नाना साहब ने कानपुर में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किया था, ये आपको याद रखना है। और अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व आपको बताना है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में कानपुर का तो अधिवे कानपुर का जो नेतृत्व किया था वो क्या था? नाना साहब ने। आपको बताना है कि लखनऊ में किसने किया था अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व, ये आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। और इलाहाबाद में किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किया था ये भी बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर बढ़ते हैं। अवध को अंग्रेजी राज्य में मिलाने के लिए डलहौजी ने क्या बहाना बनाया था? तो अवध को अंग्रेजी राज्य में मिलाने के लिए डलहौजी के द्वारा बहाना बनाया गया था। तो क्या बहाना बनाया गया था? अवध के नवाब पर कुशासन का आरोप लगाकर के इन्होंने ये बहाना मारा लगाया गया था। तो आगे बढ़ते हैं। सन्यासी विद्रोह ने किस स्थान पर अपनी स्वतंत्र सरकार बनाई थी? तो सन्यासी जो विद्रोह हुआ था ने किस स्थान पर अपनी स्वतंत्र सरकार बनाई थी? तो ये बोगरा एवं मैमन सिंह स्वतंत्र सरकार बनाई थी। किसने बनाई थी, किस स्थान पर बनाई थी? तो बोगरा एवं मेमन सिंह स्थान पर बनाई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। 1840 के लगभग किसने कूका आंदोलन प्रारंभ किया था? तो अठारह सौ सत्तावन के लगभग में कूका आंदोलन किसके द्वारा प्रारंभ किया गया था? ये गुरु राम सिंह ने यह प्रारंभ किया था। 1840 के लगभग किसने कूका आंदोलन प्रारंभ किया था? गुरु राम सिंह ने किया था। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ये। आगे बढ़ते हैं। बंगाल में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? तो सर विलियम जोन्स ने की थी। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बार बार रिपीट हुआ है, फाइव स्टार लगा लें इसके ऊपर। बंगाल में ऐसा एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना, सबसे पहला क्वेश्चन तो यही बन जाता है कि एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना कहाँ पर की गई थी? तो ये बंगाल में की गई थी। तो किसके द्वारा की गई थी? सर विलियम जॉन्स के द्वारा की गई थी। ये आपको याद रखना है। Most important question, most important. आगे बढ़ते हैं। मेरठ षड्यंत्र केस मुख्यतः किसके विरुद्ध था? तो ये मजदूर संगठन के साम्यवादी नेताओं के विरुद्ध था। मेरठ मेरठ षड्यंत्र केस मुख्यतः किसके विरुद्ध था? ये मजदूर संगठन के साम्यवादी नेता के विरुद्ध था। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्रिटिश पार्लियामेंट के हाउस ऑफ कॉमन्स में किस अंग्रेज ने अठारह सौ सत्तावन के भारतीय विद्रोह को राष्ट्रीय विद्रोह की संज्ञा दी थी? तो ये डल ये था डिजरेली ने दी थी। ब्रिटिश पार्लियामेंट के हाउस ऑफ कॉमन्स में किस अंग्रेज ने अठारह सौ सत्तावन के भारतीय विद्रोह को राष्ट्रीय विद्रोह की संज्ञा दी थी? तो ये डिजरेली ने दी थी, राष्ट्रीय विद्रोह की संज्ञा दी थी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बहिष्कृत भारत पत्रिका किसने प्रारंभ की थी? तो ये रहा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने की थी। बहिष्कृत भारत पत्रिका डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी के द्वारा क्या की गई थी? प्रारंभ की गई थी। एक थी बहिष्कृत हितकारिणी सभा, वो भी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के द्वारा स्थापित की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1832 में अखिल भारतीय हरिजन संघ की स्थापना महात्मा gandhi ji के द्वारा की गई थी। 1932 में, सॉरी अठारह सौ बत्तीस नहीं, 1932 में अखिल भारतीय हरिजन संघ की स्थापना महात्मा gandhi ji के द्वारा की गई थी। 1932 में हरिजन संघ की स्थापना की गई थी महात्मा gandhi ji के द्वारा 1932 में। याद रखना है आपको, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं। प्रथम अखिल भारतीय किसान संगठन अखिल भारतीय किसान सभा का गठन कब हुआ था? तो ये 1936 में हुआ था। प्रथम अखिल भारतीय किसान संगठन अखिल भारतीय किसान सभा का गठन कब हुआ था? 1936 में हुआ था। ये आपको याद रखना है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा गया है, बार बार रिपीट हो रहा है ये क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं। माउंट बैटन योजना 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस का संबंध था। तो ये किससे था माउंट बैटन योजना का संबंध? 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस का संबंध किससे था? अंग्रेजों द्वारा भारत को सत्ता हस्तांतरण की प्रक्रिया से ये संबंधित था। ये आपको याद रखना है। video को शेयर जरूर करते हैं अपने फ्रेंड्स के पास और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। महात्मा गांधी ने भारत में अपनी सत्याग्रह की तकनीक का प्रथम प्रयोग कहाँ पर किया था? तो ये चंपारण बिहार में किया था। ये आपको याद रखना है।
यहाँ पर महात्मा गांधी जी का नाम आया है तो आपको महात्मा गांधी जी का नाम आप सबको पता है कि मोहनदास करमचंद गांधी जी महात्मा गांधी जी का नाम है। और महात्मा गांधी का जन्म कब हुआ था? 2 अक्टूबर अट्ठारह सौ उनहत्तर में, 1869 में, अट्ठारह सौ उनहत्तर, 1869 में महात्मा गांधी जी का जन्म हुआ था। 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर में होता है। और अंत, उस दिन क्या मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस मनाया जाता है। जन्म स्थान महात्मा गांधी जी का पोरबंदर गुजरात में है। महात्मा गांधी जी का जन्म हुआ था पोरबंदर गुजरात में। गुजरात पोरबंदर के अंदर एक जगह थी, कौन सी? काठियावाड़ गांव में महात्मा गांधी जी का जन्म हुआ था। माता जी का नाम क्या था? पुतलीबाई। पिताजी का नाम था करमचंद गांधी, आपको सबको पता है। तो महात्मा गांधी जी पोरबंदर के दीवान थे। बहुत से बच्चों को नहीं पता होगी गांधी जी, गांधी जी के दादाजी का क्या नाम था? उत्तर चंद्र गांधी। एग्जाम में कई बार ये पूछा गया है कि गांधी जी के संतान के नाम बताइए। गांधी जी के चार संतानों के नाम, एक तो हरीलाल, मणिलाल, रामदास और देवदास। और जमनालाल बजाज गांधी जी के द्वारा गोद लिया गया पुत्र था। जैसे कि पूछा गया है कि महात्मा गांधी जी के द्वारा पहला आंदोलन किया गया था चंपारण आंदोलन 1917 में किया गया था, या इसको हम चंपारण सत्याग्रह आंदोलन भी कहते हैं। ये चंप ये जो आंदोलन हुआ था चंपारण आंदोलन, ये आंदोलन हुआ था भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के लिए। बिहार में चंपारण आंदोलन महात्मा गांधी जी की पहली सक्रिय भागीदारी थी। जब गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से 1915 ईस्वी में भारत लौटे तो उस समय देश अत्याचारी अंग्रेजों के अधीन था। अंग्रेजों ने किसान को उनकी उपजाऊ भूमि पर नील और अन्य नकदी फसलों को उगाने के लिए मजबूर किया और फिर इन फसलों को बहुत ही सस्ती कीमत पर बेच दिया। मौसम की बदहाल स्थिति और अधिक करों की वजह से किसानों को अत्यधिक गरीबी का सामना करना पड़ा, जिसके कारण किसानों की स्थिति अधिक दयनीय हो गई थी। तो चंपारण सत्याग्रह आंदोलन नील की खेती के विरुद्ध में महात्मा गांधी जी के द्वारा पहला आंदोलन किया गया था। उसके बाद किया गया था महात्मा गांधी जी के द्वारा जब इससे इसके बाद हुआ था अहमदाबाद मिल मजदूर आंदोलन। लेकिन महात्मा गांधी जी को जब महात्मा की उपाधि प्राप्त की गई थी तो ये गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर जी के द्वारा की गई थी। चंपारण आंदोलन की सफलता के बाद गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर जी ने महात्मा गांधी जी को महात्मा की उपाधि दी थी। तो अगला आंदोलन जो महात्मा गांधी जी के द्वारा किया गया था, नेक्स्ट आंदोलन अहमदाबाद मिल मजदूर आंदोलन किया गया था 1918 में। और 1918 में ही खेड़ा आंदोलन महात्मा गांधी जी के द्वारा किया गया था। तो गुजरात के खेड़ा जिले में अंग्रेजों के द्वारा कर वसूली के विरुद्ध यह एक आंदोलन था। उस समय क्या हुआ था, बाढ़ व अकाल पड़ने से काफ़ी प्रभावित हुए गांवों में नष्ट हुई फसलों के चलते कर न देने के लिए तथा जब तक जल प्रलय बाढ़ आ चुकी थी खेड़ा के अंदर, तो अंग्रेजों ने दबाव दिया था कि टैक्स आपको पे करना है। तो इसके विरुद्ध में महात्मा गांधी जी ने एक आंदोलन चलाया था कि जब तक पहले जैसी स्थिति ना हो जाए, दिन जो भी बाढ़ का पानी पूरे गांव के अंदर फैला हुआ है, बाढ़ आई हुई है, तो वो पानी जब तक नहीं सूख जाता तब तक आपको टैक्स माफ़ कर देना चाहिए जनता का। तो इस, इसमें भी गांधी जी को सफलता मिल गई थी। उसके बाद हुआ था खिलाफत आंदोलन 1919 में। तो प्रथम विश्व युद्ध के बाद खलीफा और तुर्क साम्राज्य पर कई अपमानजनक आरोप लगाए गए थे। मुस्लिम अपने खलीफा के लिए काफ़ी भयभीत थे और तुर्क में खलीफा की दयनीय स्थिति को सुधारने और अंग्रेज सरकार के खिलाफ लड़ने के लिए गांधी जी के नेतृत्व में खिलाफत आंदोलन शुरू किया गया था। तो 1919 में भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में अपने राजनीतिक समर्थन के लिए मुस्लिम समुदाय से संपर्क किया और बदले मुस्लिम समुदाय को खिलाफत आंदोलन शुरू करने में सहयोग किया। महात्मा गांधी अखिल भारतीय मुस्लिम सम्मेलन के एक उल्लेखनीय प्रवक्ता बने और दक्षिण अफ्रीका में ब्रिटिश साम्राज्य से प्राप्त हुए पदकों को वापस भी कर दिया था। इस आंदोलन की सफलता ने गांधी जी को, को एक राष्ट्रीय नेता बना दिया था। जो आंदोलन हुआ था खिलाफत आंदोलन में 1919 में हुआ था। फिर उसके बाद कौन सा आंदोलन हुआ था? असहयोग आंदोलन 1920 में असहयोग आंदोलन हुआ था। खिलाफत आंदोलन उस दौरान, चलो आगे आगे बताता हूँ मैं। खिलाफत जो जो हमारा आंदोलन हुआ था असहयोग आंदोलन 1920, इसका मेन कारण क्या था? इसका मेन कारण ये था, इस आंदोलन के शुरू करने के पीछे बैसाखी के दिन जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। 13 अप्रैल 1919 में जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। हत, इस हत्याकांड का एकमात्र कारण था, जो ये जो एकमात्र कारण इस हत्याकांड का नहीं, ये जो आंदोलन था, इस आंदोलन का जो एकमात्र कारण था जलियांवाला बाग हत्याकांड, एकमात्र कारण था इस आंदोलन करने के पीछे। तो इस आंदोलन का उद्देश्य लोगों को विश्वास दिलाने में सफल रहे जो एक जा, जो यह जानते थे कि शांतिपूर्ण तरीके से असहयोग आंदोलन का पालन करना ही स्वतंत्रता प्राप्त करने की कुंजी है। तो असहयोग आंदोलन कब हुआ था? 1920 में होता है, आपको याद रखना है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में बार बार पूछा गया है। और ये भी पूछा गया है कि जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? ये 13 अप्रैल 1919 में हुआ था, ये आपको याद रखना है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन के नेक्स्ट आंदोलन की हम बात करते हैं। एक आंदोलन हुआ था चौरी चौरा कांड 5 फरवरी 1922 में, जो कि चौरी चौरा कहाँ पर थी जगह ये? गोरखपुर में, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट आंदोलन की अगर हम बात करते हैं, यहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट एग्जाम के अंदर पूछा गया है, सविनय अवज्ञा आंदोलन कब हुआ था? ये मार्च 1930 में हुआ था। दांडी मार्च और गांधी इरविन समझौता, गांधी इरविन समझौता की हम बात करेंगे 5 मार्च 1931 में हुआ था। आंदोलन तो सविनय अवज्ञा आंदोलन मार्च 1930 में चला था, लेकिन गांधी इरविन समझौता हुआ था वो 5 मार्च 1931 में हुआ था। तो ये जो दांडी मार्च चला था हमारा, दांडी मार्च 12 मार्च 1930 से 6 अप्रैल 1930 तक चला था, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट आंदोलन की हम बात करते हैं भारत छोड़ो आंदोलन, जो कि 1942 में हुआ। भारत छोड़ो आंदोलन महात्मा गांधी जी द्वारा द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान 8 अगस्त 1942 को भारत से ब्रिटिश साम्राज्य को समाप्त करने के लिए चलाया गया था। तो इस टाइम पर महात्मा गांधी जी ने कौन सा नारा दिया था? करो या मरो का नारा महात्मा गांधी जी के द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान दिया गया था, ये आपको याद रखना है। तो सविनय अवज्ञा आंदोलन के बारे में हम बात कर चुके हैं, ठीक है। तो इसमें एक हमारा आंदोलन हुआ था दांडी मार्च, ये आपको याद रखना है। गांधी जी के जो पर्सनल सिक्योरिटी गार्ड थे वो कौन थे? महादेव देसाई और प्यारेलाल। गुजरात में बारदोली सत्याग्रह किसके नेतृत्व में हुआ था? सरदार वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में हुआ था। 1928 में ये बारदोली सत्याग्रह हुआ था। दूसरा गोलमेज सम्मेलन जो हुआ 1931 में हुआ था लंदन में। इस आंदोलन में महात्मा महात्मा गांधी जी ने कांग्रेस का नेतृत्व किया था। ओके, तो गांधी जी की मृत्यु कब हुई थी? 30 जनवरी 1948 में महात्मा गांधी जी की मृत्यु हुई थी। उस दिन शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है, ये याद रखना है आपको। गांधी जी द्वारा बनाए गए आश्रम कौन कौन से थे? सबसे पहला आश्रम और जो सबसे पुराना आश्रम था वो बनाया गया था महात्मा गांधी जी के द्वारा फोनिक्स आश्रम। कहाँ पर है ये? डरबन साउथ अफ्रीका में है। और दूसरा आश्रम है टॉलस्टॉय आश्रम जो कि जोहान्सबर्ग दक्षिण अफ्रीका में है। राष्ट्रपिता की उपाधि महात्मा गांधी जी को किसने दी थी? सुभाष चंद्र बोस जी के द्वारा दी गई थी। बापू की उपाधि पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा दी गई थी। और दक्षिण अफ्रीका में रहते समय गांधी जी ने इंडियन ओपिनियन पत्रिका का प्रकाशन किया था। याद रखना है आपको, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और गांधी जी के राजनीतिक गुरु कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो गांधी जी को दक्षिण अफ्रीका के पीटर मरिट्सबर्ग रेलवे स्टेशन पर ट्रेन से बाहर फेंका गया था। फर्स्ट एसी का टिकट होने के बावजूद भी उन्हें ट्रेन से बाहर फेंक दिया गया था कि आप इस ट्रेन में नहीं बैठ सकते। इस टाइम ट्रेन से बाहर फेंकने के बाद महात्मा गांधी जी ने कहा था कि तुमने मुझे देश से, तुमने मुझे ट्रेन से बाहर फेंका है, मैं तुम्हें पूरे देश से बाहर फेंक दूंगा। आपको याद रखना है। महात्मा गांधी जी ने सर्वप्रथम 1901 में आयोजित कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में भाग लिया था। गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? 5 मार्च 1931 में हुआ था, ये याद रखना है। महात्मा गांधी जी और लॉर्ड इरविन के बीच में यह समझौता हुआ था। कौन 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 सा समझौता हुआ था? गांधी इरविन समझौता, 5 मार्च 1931 में यह समझौता हुआ था, आपको याद रखना है। सो फ्रेंड्स, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने फ्रेंड्स के पास। Thanks for watching and keep learning.